गुडिएनिंग बच्चों, आज हम लोग करेंगे मेगटिजम का question number 4.2 example में जिसमें हमें दिया है x, y, z plane जिसमें x axis की direction में charge particle v velocity से move कर रहा है और magnetic field downward है यानि वो y axis में है और z axis हमको दे रखी है तीन directions है x, y, z तो देखिए जब भी कोई charge particle किसी magnetic field में move करता है उस पे larynge force काम करता है जो होता है f is equal to q e b वेक्टर form में है v cross b तो देखिए charge particle x direction move कर रहा है तो उगलियों को हमने x direction में कर दिया और field हमारी downward है तो हम v cross b करेंगे निकि field को हम नीचे के तरब दिखा देंगे घुमा देंगे वी इस direction में है velocity charge particle के और नीचे घुमा दीजे वी cross b कर दीजे तो उठा कहां दिखा रहा है आपको z direction तो अब ध्यान दें चुकि charge particle हमारा electron है इसलिए हम minus sign अगर सोचे दिमाग में जोकि electron negative charge होता है तो जो हमारी direction along z axis आई है वो पलट जाएगी वो क्या हो जाएगी z axis की तरफ negative z axis negative z axis क्योंकि charge particle हमने positive लिया है तो वी velocity से move कर रहा है और field downward है तो उगलियों को हमें नीचे कर दिया तो field हमारी जो अंगुठा है वो थम्भ है वो z direction दिखा रहा है इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि उस पर force उपर काम करेगा लेकिन चुकि negative है इ इसलिए उस direction में हो जाएगा जड़ के negative direction हो जाएगा तो answer होगा कि जो charge particle है negative वाला इन electron एक तरह से उस पर जड़ ड़ेक्शन पर लगेगा लेकिन negative direction यहीं प्लस जड़ के opposite direction है अब यही कहता है कि अगर proton हो तो proton के लिए हम पहले ही बात कर चुके हैं चुकि हम पहले ही मान रहे हैं कि positive direction में हमारा proton चल ला है तो x axis की तरफ velocity और field की तरफ हमने इसको मोड दिया क्योंकि v cross भी करना है तो यह हमको क्या दिखा रहा है उठा जड़ डिरेक्शन में इसका मतलब क्या हुआ कि proton पर य लगेगा फोर्स लगेगा कहां पॉस्ट जड़ डिरेक्शन में पॉस्टिफ कहने की दो नहीं जड़ एक्सेस की तरफ डिरेक्शन में प्रोटान पर फोर्स काम करेगा तो इस तरह से इस कुश्चन को सॉल्ट करेंगे